Hello dear kids, यह आपकी literacy skill में हम लोगों ने e-sounding तो words कर ही ली है I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा अब मैं आपको page number 34 पे आपकी book में यह आपके pictures दिये है और यहाँ पे सब उसके name है तो कौन सा name है यह हमें वहाँ पर लिखना है यह कौन सा picture है picture हम identify करके कौन सा है यह picture वो सही spelling यहाँ पर लिखना है यह picture कौन सा है yes pen तो यहाँ पर pen कहाँ पर लिखा है pen यह रहा तो वो हम यहाँ पर लिखेंगे pen और आप लोग अभी बड़े होगे तो आपको सब भी में जो homework देते हैं वो सब करसिव में ही लिखना है ओके यह क्या है ten one zero ten तो यहाँ पर ten का spelling कहाँ पर है यह रहा यह रहा ten का spelling तो अभी हम वो लिखेंगे ten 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 ओके यह आपको homework है यह दो मैंने example आपको बता दिये फिर यह सब आपको अपने आप खुद से ही करना है ओके फिर उसके बाजू के page में हमें यह pictures वही है हमें सिर्फ match करना है यह किसका है ten तो यहाँ पर ten क्या है यहाँ तो हमें यह इसके साथ match करना है it's so easy फिर यह क्या है egg e double g egg तो हमें इसके साथ match करना है like this ओके यह भी आपको homework है thank you